स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स डॉल्फिन्स के बारे में। तो जैसे कि आप जानते होंगे, डॉल्फिन सबसे खूबसूरत जल में रहने वाले मैमल्स में से होते हैं। मतलब उनके शरीर का खून गर्म होता है, जिसके लिए उन्हें बाहरी तापमान की ज़रूरत नहीं पड़ती, और साथ ही वो बच्चे पैदा करते हैं और उन्हें वो दूध पिलाते हैं। तो डॉल्फिन्स की बहुत सारी प्रजातियाँ समुद्र में पाई जाती है, मतलब दुनिया भर के अलग अलग समुद्र में। पर उनमें से कुछ को फ्रेश वाटर यानी कि मीठे पानी के स्रोतों में भी देखा गया है, एशिया और साउथ अमेरिका के महाद्वीपों के पास। लेकिन दुनिया भर की इन सभी डॉल्फिन्स की संख्या तेजी से कम हो रही है, जिसका कारण फिशिंग, एक्सीडेंटल कैच, जिसका मतलब गलती से पकड़ा जाना होता है, जहाँ पे दूसरी मछली ग्रुप के साथ पकड़ी जाती है। और भी ऐसे बहुत सारे कारण, जैसे इनके खाने के प्राकृतिक स्रोत में कमी, जिसका बहुत बड़ा कारण ग्लोबल वार्मिंग है, जहाँ माना यह जाता है कि जल्दी ही भविष्य में सारी डॉल्फिन स्पीशीज विलुप्त हो जाएंगी, जिसके लिए उम्मीद है हम लोग जल्दी कोई ना कोई स्टेप लेंगे। तो अब बढ़ते कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में डॉल्फिन्स को लेकर। नंबर वन, तो डॉल्फिन्स का आकार एक मीटर से नौ मीटर तक हो सकता है और जिनका वजन 40 किलो से 11 टन यानी कि 11,000 किलो तक हो सकता है। जहां माओई सबसे छोटी डॉल्फिन की स्पीशीज है और वहीं ऑर्का सबसे बड़ी डॉल्फिन की स्पीशीज में से एक है। नंबर टू, डॉल्फिन्स के पास लगभग सौ दांत होते हैं, पर इतने दांत के बावजूद वो उनका इस्तेमाल चबाने के लिए नहीं करती, वो अपने खाने को निगल जाती है। नंबर थ्री, सभी डॉल्फिन्स कार्निवोरस होते हैं यानी कि मांस खाने वाले। जहां छोटी डॉल्फिन्स मछली और स्क्विड्स खाती है, तो वहीं बड़ी डॉल्फिन्स सील्स, सी लायन और अन्य प्रकार के डॉल्फिन्स और यहाँ तक कि व्हेल्स को भी खा जाती है। नंबर फोर, डॉल्फिन्स इकोलोकेशन का इस्तेमाल करती है अपने शिकार या शिकारी का पता लगाने के लिए, जिसके लिए वो क्लिक जैसी आवाज़ निकालती है जो पानी में जाकर वहाँ मौजूद चीज़ें या जीवों से टकराकर वापस आती है, जो उसकी लोकेशन और साइज़ वगैरह डॉल्फिन्स को समझने में मदद करती है। नंबर फाइव, अब डॉल्फिन सिर्फ इकोलोकेशन के अलावा सीटी, स्क्विक, स्क्वाक जैसी आवाज़ें भी निकालती है अपने साथियों से कम्युनिकेट करने के लिए। नंबर सिक्स, डॉल्फिन्स आमतौर पर एक बड़े ग्रुप में रहती है जिन्हें पॉड्स कहा जाता है, जो आपस में काफ़ी घुल मिल कर रहते हैं, जहां ज़्यादातर समय वो आपस में एक दूसरे के साथ खेलते हुए देखे जाते हैं, या फिर इसके अलावा उन्हें समुद्री जड़ी बूटियों यानी कि सी बीड्स के साथ भी खेलते हुए देखा गया है। वैसे उसका मतलब जड़ी बूटी नहीं होता, जहाँ पर उसका मतलब होता है समुद्र में उगने वाले कुछ पेड़ पौधे। नंबर सेवन, अब भले ही उन्हें हम सोशलाइज मानते हुए ही देखते हैं कि आपस में खेलते हैं, लेकिन इसके अलावा वो काफ़ी ज़्यादा कंपैशनेट भी होते हैं, जहाँ वो अपने पॉड्स के बूढ़े और बीमार लोगों का भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से ख्याल रखते हैं। नंबर एट, डॉल्फिन्स अपने सर के ऊपर बने एक छेद से एटमॉस्फेरिक एयर लेने आते हैं, यानी कि वही हवा जो हमें चाहिए होती है। जहाँ बहुत सारे डॉल्फिन्स 20 सेकंड से ज़्यादा पानी के अंदर नहीं रह सकते, तो वहीं कुछ डॉल्फिन्स 30 मिनट तक की डाइव लगा सकते हैं पानी के अंदर। मतलब बनाना तो इंसान था, लेकिन गलती से मछली बना दिया। नंबर नाइन, अब क्योंकि उन्हें हर 20 सेकंड या आधे घंटे के अंदर ताज़ी हवा चाहिए होती है, जिस कारण से वो सो नहीं सकते, मतलब पूरी नींद नहीं ले सकते, जिसका तरीका उन्होंने कुछ इस तरह से निकाला है कि वो अपने आधे दिमाग को सुला देते हैं और आधे दिमाग से काम करते हैं, जिसके वजह से आधे दिमाग का इस्तेमाल करते हुए वो ऑक्सीजन लेते हैं और आधा दिमाग उनका रेस्ट कर रहा होता है। नंबर टेन, अब जब डॉल्फिन्स आराम कर रहे हो तो उन्हें आप सतह पर जाकर मिल सकते हैं, लेकिन अगर वो जगे हुए हैं तो उनसे मिलने के लिए आपको लगभग एक हज़ार फीट अंदर जाना पड़ेगा पानी के। नंबर इलेवन, डॉल्फिन्स 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तैर सकती है और 6 मीटर तक की ऊंचाई तक कूद सकती है, यानी कि 20 फीट तक की ऊंचाई तक कूद सकती है। नंबर 12, आप डॉल्फिन्स को दुनिया भर के कई एक्वेरियम में देख सकते हैं और साथ ही साथ वो काफ़ी सारी ट्रिक्स भी सीख चुके हैं क्योंकि उनका दिमाग बाकी जानवरों की तुलना में आकार में बड़ा होता है। नंबर 13, अब क्योंकि अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं बिल्कुल हमारी तरह, तो इनको मतलब इनके मेल मेट को कहा जाता है बुल और फीमेल डॉल्फिन को कहा जाता है काउ और इनके बच्चों को काफ कहा जाता है, यानी कि बैल, गाय और बछड़ा। तो मतलब डॉल्फिन अपने आप को क्या कहेगी, मैं गाय हूँ और ये हमारे बछड़े हैं या फिर हम डॉल्फिन्स हैं? You never know. Number 14, dolphins की प्रेगनेंसी 11 से 17 महीने तक होती है, जिसके बाद वो एक बछड़े को जन्म देती है जो अपने पूंछ के सहारे बाहर निकलता है। और यही एकलौता वो मैमल है जिसके बच्चे पैरों के बल यानी कि पूंछ के बल बाहर आते हैं। मतलब ये इंसान बनने वाले थे लेकिन ये नहीं बन पाए क्योंकि ये उल्टा पैदा हुए थे। पर वैसे इसके अलावा बेबी डॉल्फिन अपने माँ के साथ लगभग 2 से 3 वर्ष तक की आयु तक रहते हैं और इंसान शादी होने तक। अब बढ़ते हैं इसके लास्ट फैक्ट की ओर, जो है नंबर 15। डॉल्फिन्स को आमतौर पर अपने वन्य आवास यानी कि जहां वो पाए जाते हैं उस जगह पर यानी कि पानी या समुद्र के अंदर 17 साल की उम्र तक जीते हुए देखा गया है। तो कई सारी स्पीशीज को लगभग 50 साल की आयु तक भी जीते देखा गया है। तो अब आप बताएं आपको कैसा लगा इन सारे फैक्ट्स के बारे में जानकर? अपने विचार में नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।